टाइल्स चाहिए हो या फर्नीचर, चले आइए क्लासिक टाइल्स एवं राजस्थान फर्नीचर, इलाहाबाद बैंक जो अब न्यू इंडियन बैंक है, पंधाना रोड पर दिए गए नंबर पर संपर्क भी कर सकते हैं। मध्य प्रदेश के खंडवा में वैवाहिक बंधन में बंधे वधू का नाम है फियोना, यानी लड़की का नाम फियोना है और लड़के का नाम प्रतीक है। ये भाई साहब वर हैं। वर वधू में फियोना जो है वो फिजियोथेरेपिस्ट हैं और प्रतीक एक ग्राफिक्स डिजाइनर है। दोनों ने शादी में होने वाले भारी भरकम खर्च को बचाने के लिए, शादी को बहुत सिंपल तरीके से करने के लिए ये निर्णय लिया कि वो खंडवा कलेक्ट्रेट में रजिस्टर्ड मैरिज करेंगे और फिर परिवार के साथ गेट टुगेदर करके एक सेलिब्रेशन भी करेंगे, लेकिन शादी पर बहुत ज़्यादा पैसा नहीं खर्च करेंगे। युवती जो अब वधू बनी है फियोना, फिजियोथेरेपिस्ट हैं, उनका ही मानना है कि उनकी पहले से ये सोच थी और ये सोच उनकी सोशल मीडिया पर जो शादी को लेकर जमाने भर के खर्चे होते हैं वो देखकर बनी कि कहीं ना कहीं शादी को लेकर बहुत ज़्यादा खर्चा होता है और पेरेंट्स स्पेशली परेशान होते हैं अपनी बेटा हो या बेटी, उसको लेकर वो कर्जा भी कई बार शादी के लिए कर लेते हैं और उन्हें जीवन भर उम्र के उस दौर में आगे की लाइफ में परेशान होना पड़ता है जब उनका सुकून चैन से जीने का टाइम होता है। इसलिए वो उन्होंने ये मन बनाया कि वो कोर्ट मैरिज करेंगी या रजिस्टर्ड मैरिज करेंगी और बहुत साधारण तरीके से मैरिज करेंगी। इसको लेकर दोनों ने अपने परिवारजनों को भी मनाया। माता पिता के हमेशा अरमान रहते हैं, भले वो कर्जा कर लेंगे, उनकी इच्छा रहती है कि वो अपने बच्चों की शादी बेहद धूमधाम से करें, क्योंकि कोई भी माता पिता अपने बच्चों के लालन पालन में उसकी जॉब ज्वाइन करने तक पढ़ाई का खर्चा हो या फिर शादी का खर्चा हो, उसमें अपने पूरी जिंदगी भर की पूंजी लगा देता है और वो खुश रहें, इसको लेकर वो कुछ भी कर गुजरने को तैयार होते हैं। ये माता पिता की सोच होती है और इसलिए माता पिता को इस सोच को हटाकर उन्होंने सिंपल शादी करने को लेकर मनाया। अब आपको दोनों की बात सुनवा देते हैं, दोनों का इस विषय में क्या कहना है। लेकिन कहीं ना कहीं ये बात सही है कि जो लोग सक्षम हैं और अपनी बेटी और बेटे के लिए बहुत अच्छा करना चाहते हैं, उनका अधिकार है, उनके बहुत पैसा है। लेकिन ये बात सही है कि अगर किसी के पास पैसा नहीं है तो उसे दिखावे के चक्कर में और रीति रिवाज को मानने के चक्कर में अपने ऊपर कर्जा नहीं करना चाहिए। सिंपल घर परिवार के लोगों के साथ मंदिर में या सिंपल तरीके से शादी कर देनी चाहिए, क्योंकि जो कर्जा होता है वो देने कोई नहीं आता, खुद को ही उतारना पड़ता है और उसके चक्कर में आदमी बहुत परेशान रहता है। और अगर पैसा खर्च करने की बात करें तो फिर करोड़ों रुपए भी शादी में खर्च कम करने में कम पड़ जाते हैं, क्योंकि अरबों रुपए खर्च करने वाले लोग बैठे हैं। इस कंपटीशन के चक्कर में पड़ना ही नहीं चाहिए। जैसी हिम्मत वैसा ब्याह निपटा देना चाहिए, कर देना चाहिए। जिसके पास भगवान की दया है, बहुत अच्छा खासा पैसा है, उससे शादी करनी चाहिए। हालांकि दहेज के तो सभी आज की डेट में विरोधी हैं और आजकल दहेज कोई मांगता भी नहीं, ये भी सच्चाई है। चलिए आपको अब लड़का लड़की की बात भी सुनवा देते हैं।
मैं अभी मतलब बहुत खुश हूँ और पूरी ज़्यादा खर्चा करने से अच्छा है कि पूरे घर परिवार को लेकर घर परिवार की रजामंदी से हम दोनों ने यही फैसला किया है कि कोर्ट में रजिस्टर मैरिज करेंगे।
क्या करते हैं आप?
मेरा काम है ग्राफिक डिज़ाइनिंग, प्रिंटिंग वर्क।
ठीक है।
मेरा उद्देश्य सिर्फ ये था कि आज के टाइम में सारे जो लोग हैं, कपल्स हैं, वो बहुत जल्दबाजी में शो ऑफ करने के लिए जो बड़ा खर्चा करते हैं, तो वो ना करते हुए हम सिंपल शादी करें और वो पैसों से हम अपने फ्यूचर के लिए इन्वेस्टमेंट रखें या फ्यूचर में अपना जो भी सक्सेसफुल लाइफ हमको जीनी है तो हम अपना इन्वेस्टमेंट समझदारी से उस पर करें। ये समझ मुझे सोशल मीडिया से आई जब मैंने देखा कि लोग इतना तामझाम, इतना फिजूल खर्चे करते हैं और उनके बाद में उनके पेरेंट्स जो कर्जा उठाकर या जो भी दुख तकलीफ के साथ बच्चों के लिए, उनकी खुशी के लिए इतना खर्चा करते हैं, तो उससे बचने के लिए मैंने ये डिसीजन बहुत पहले ही लिया था कि मैं एक सिंपल शादी करूँगी। मुझे ये तो नहीं पता था मैं कोर्ट मैरिज करने की सिचुएशन मेरी लाइफ में आएगी, बट मेरा उद्देश्य ये था कि मुझे एक सिंपल विवाह करना है और सर्कमस्टेंसेस ऐसे आए कि मेरा इंटर रिलीजन मैरिज हुआ है और हम दोनों ने अपनी समझदारी से पूरे होश में बिना किसी दबाव के सिंपल शादी के लिए कलेक्ट्रेट और कलेक्टर साहब के समक्ष सोचा कि हम विवाह करें।
टाइल्स चाहिए हो या फर्नीचर, चले आइए क्लासिक टाइल्स एवं राजस्थान फर्नीचर, इलाहाबाद बैंक जो अब न्यू इंडियन बैंक है, पंधाना रोड पर दिए गए नंबर पर संपर्क भी कर सकते हैं।